Hello दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं YouLikeElectronics। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको Universal Home Theater बनाकर दिखाएंगे। तो जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं, मेरे पास एक 2.1 Home Theater या 4.1 Home Theater का इसको बोर्ड बोल सकते हो। और इसमें जो आईसी लगे हुए हैं दोस्तों, चार आईसी लगे हुए हैं, जो कि दो आईसी जो है ब्रिज मोड पे है और ये सिंगल चैनल और ये सिंगल चैनल है, ठीक है। और यहाँ पे जो आईसी लगे हुए हैं दोस्तों वो हमारा 2050 है। उसके लिए मैं यहाँ पे जो ट्रांसफार्मर यूज कर रहा हूँ दोस्तों वो है बारह जीरो बारह पाँच एम्पियर का। अगर यहाँ पे बीस तीस आईसी रहता तो वो आपका तीन एम्पियर में भी चल जाता, लेकिन यहाँ पे ये बीस पचास है, इसलिए मैं अच्छा साउंड के लिए मैं यहाँ पे, अ, बारह जीरो बारह पाँच एम्पियर का ट्रांसफार्मर यूज कर रहा हूँ। और इसको जो है दोस्तों मैं यहाँ पे सिक्स एम एम का एक प्लाई का ये टुकड़ा रखा है, मैं इसी के ऊपर इसको फिटिंग करूँगा। तो दोस्तों यहाँ पे जो है इस प्लाईवुड पे इसको टाइट करने के बाद आप इसको कहीं भी ले जाकर यूज कर सकते हो। इसमें ए टू जेड इसमें कनेक्शन कर दूंगा। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं यहाँ पे जो है इस ट्रांसफार्मर को और बोर्ड को फिक्स करके देखूंगा कि ये दोनों हमारा कहाँ पे फिक्स होता है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे इस ट्रांसफार्मर को इस प्लाईवुड के सीट पे मैंने एक साइड से इसको नट बोल्ट के जरिए मैंने यहाँ पे लगा दिया है। और उसके बाद मैं यहाँ पे इसको देखूंगा कि ये बोर्ड हमारा कहाँ पे फिक्स होता है। और ध्यान रहे दोस्तों कि यहाँ पे इसका जो प्रिंट है इस ट्रांसफार्मर में टच ना हो। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे मार्किंग कर दिया है, लेकिन उससे पहले मैं यहाँ पे इस बोर्ड का वायरिंग कर लेता हूँ। तो वायरिंग दोस्तों आपको यहाँ पे बहुत ही सिंपल है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये पिन हमारा ऑडियो इनपुट का हो जाता है। यहाँ पे पाँच वोल्ट आउटपुट आप ऑडियो मॉड्यूल को चलाने के लिए, क्योंकि यहाँ पे अठहत्तर जीरो पाँच वोल्टेज रेगुलेटर लगा हुआ है, तो यहाँ से पाँच वोल्ट आउटपुट करेगा। यहाँ पे जैक निकला हुआ है, लेकिन यहाँ पे तीन पिन बने हुए हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा, अ, बेस के लिए पोटेंशियोमीटर यहाँ पे you-, use होगा। और जस्ट उसके ऊपर ये जो देख रहे हैं दोस्तों वो हमारा जो सब वूफर के लिए ये यूज होगा। और यहाँ पे आप बारह जीरो बारह का सप्लाई दे सकते हो। तो जो सेंटर वाला है वो हमारा जीरो है, बाकी दोनों साइड वाला हमारा बारह और बारह है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे, अ, स्पीकर का ये आप देख सकते हैं, तो स्पीकर ये दोनों पैरेलल में है, तो बीच वाला ग्राउंड होता है, बाकी ये दोनों हमारा लेफ्ट राइट होता है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रकार से इसको पैरेलल में दिया गया है। तो आप दोनों में से किसी स्पीकर सॉकेट एक यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे हम पहले पोटेंशियोमीटर जो है बेस कंट्रोल के लिए मैं यहाँ पे यूज करूँगा। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मैंने सैंतालीस के का तीन पिन वाला यहाँ पे पोटेंशियोमीटर ले रखा है, और इसी पिन को मैं यहाँ पे जो है कनेक्शन कर दूंगा, जहाँ पे इसका जो है पोटेंशियोमीटर का पिन होता है।
तो दोस्तों यहाँ पे कुछ इस प्रकार से जो है इसका कनेक्शन होगा, देख सकते हैं यहाँ पे। उसके बाद मैं इसमें पोटेंशियोमीटर का कनेक्शन करूँगा। तो यहाँ पे इसका ऑडियो इनपुट है, तो मैं यहाँ पे ऑडियो इनपुट के लिए मैं कुछ इस प्रकार से इसमें कनेक्शन करूँगा। जैसे कि ऑडियो मॉड्यूल के लिए यहाँ पे जैक आता है, तो उस जैक का लेफ्ट और राइट जो है इस पोटेंशियोमीटर के पहला नंबर पिन और दूसरा नंबर पिन में डाल देना है। उसके बाद जो बीच वाला पिन हमारा बचता है दोस्तों ग्राउंड का, उसको हम ग्राउंड के साथ कनेक्शन कर देंगे। बचा बीच वाला पिन, तो बीच वाला पिन दोनों पिन से वायर लेकर एक ग्राउंड से लेकर यहाँ पे तीन वायर निकला है, तो इसका कनेक्शन मैं यहाँ पे लेफ्ट राइट और ग्राउंड के साथ मैं कनेक्शन कर दूंगा। यहाँ पे मैंने कनेक्शन कर लिया दोस्तों। और उसके बाद मैं इसमें कार्ड में सप्लाई देने के लिए पाँच वोल्ट का जो ये कनेक्टर होता है उसको मैं कनेक्ट करूँगा। तो मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे पाँच वोल्ट आउटपुट होता है, तो मैं यहाँ से वायर को कनेक्ट कर लूँगा। तो दोस्तों यहाँ पे सिर्फ आपको प्लस वाला का कनेक्शन करना है। यहाँ पे यहाँ पे एक पाँच वोल्ट के सप्लाई के पास एक कैपेसिटर लगा होता है, उसके प्लस वाले पे हम इसका प्लस का कनेक्शन करेंगे। बाकी जो हमारा मॉड्यूल में जो माइनस जाएगा उसको हम यहाँ पे जो दो कैपेसिटर लगे हुए हैं इसके माइनस और प्लस दोनों एक साथ जो ग्राउंड होता है, तो इस कैपेसिटर का जो माइनस होता है उसके पास हम इसमें लगा देंगे। तो यहाँ पे लगाने के बाद दोस्तों हमारा जो है हमिंग है बहुत ही कम हो जाएगा। तो यहाँ पे सप्लाई का हो गया, यहाँ पे मेन पोटेंशियोमीटर, उसके साथ ऑडियो इनपुट और यहाँ पे बेस कंट्रोल, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो चुका है। उसके बाद दोस्तों हम इसमें जो है स्पीकर का और सब वूफर का कनेक्शन करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने सब वूफर के लिए दो वायर निकाल लिया है और उसके बाद स्पीकर के लिए भी मैं यहाँ से वायर को निकाल लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे ऑडियो आउटपुट के लिए मैंने स्पीकर सॉकेट में कुछ इस प्रकार से कनेक्शन किया है, जो कि दोनों बीच वाला एक साथ मैंने ग्राउंड किया है और बाकी लेफ्ट और राइट हमारा यहाँ से आउटपुट होता है। तो यहाँ से तीन वायर निकलेगा, जो कि बीच वाला से जो तो हमारा दोनों शॉर्ट है, दोनों एक साथ ब्लैक है, वो हमारा ग्राउंड होगा, बाकी ये दोनों हमारा मेन आउटपुट होगा। तो यहाँ पे आप दोनों जैक में से किसी एक जैक में कनेक्शन कर सकते हो, दोनों जैक का सेम कनेक्शन होगा। तो चलिए मैं यहाँ पे इसका जो है कनेक्शन कर लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे इस कनेक्शन जो है कर लिया है। उसके बाद सब वूफर के आउटपुट वाले पिन में भी मैं जो है स्पीकर सॉकेट का कनेक्शन मैं यहाँ पे कर देता हूँ। तो दोस्तों सब वूफर के लिए मैंने यहाँ पे डुअल चैनल का जो स्पीकर सॉकेट होता है उसको मैंने पैरेलल में, जो कि दोनों एक साथ हमारा काम करेगा यहाँ पे, और ये दोनों सेम रहेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे जो है इसका कनेक्शन कर देता हूँ।
तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा सब वूफर का ये हो चुका है और यहाँ पे स्पीकर का भी हो चुका है। लगभग हमारा यहाँ पे कंप्लीट वायरिंग हो चुका है। बस इसमें हमें पावर सप्लाई का ही कनेक्शन करना है। तो मैं यहाँ पे कुछ इस प्रकार से जो है एक साथ सभी वायर को यहाँ पे लाऊंगा। उसके बाद दोस्तों सप्लाई का कनेक्शन करूँगा। तो यहाँ पे बहुत ही आ, सिंपल है। इस बोर्ड पे आपका जो है बारह जीरो बारह का कनेक्शन होगा। तो मैं यहाँ पे इसका कनेक्शन कर देता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे ट्रांसफार्मर का जो है कनेक्शन इसमें कर दिया है। अब यहाँ पे हमारा सप्लाई का भी हो चुका है। चलिए अब मैं यहाँ पे जो है इस बोर्ड को मैं यहाँ पे फिक्स कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे डबल टेप से मैंने यहाँ पे सभी को जो है चिपका दिया है। उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पे स्पीकर का और इस सब वूफर का मैं यहाँ पे स्क्रू के ज़रिए यहाँ पे टाइट कर देता हूँ इसको। ये दोनों स्पीकर का और सब वूफर का मैंने यहाँ पे स्क्रू के ज़रिए यहाँ पे टाइट कर दिया है। और यहाँ ऑडियो मॉड्यूल को लगाने के लिए दोस्तों मैं यहाँ पे एक छोटा सा इस टाइप का जो है क्लिप यूज करूँगा। यहाँ पे इस प्रकार से लगाऊंगा और यहाँ पे इसको इस इस प्रकार से फिक्स कर दूंगा, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पे इसको फटाफट से लगा लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे ये हमारा जो है ऑडियो पैनल भी यहाँ पे फिक्स हो, हो चुका है। उसके बाद मैं यहाँ पे यहाँ पे जो वायर निकला था पाँच वोल्ट सप्लाई के लिए, तो मैं सप्लाई के लिए मैं दोस्तों यहाँ पे यूज कर दूंगा जहाँ पे इसका सप्लाई आता है इस कार्ड का, तो मैं यहाँ पे इसको लगा दूंगा। उसके बाद इस पोटेंशियोमीटर से जो हमारा ऑडियो इनपुट के लिए वायर आता है दोस्तों, तो उसको मैं यहाँ पे लगा दूंगा। तो यहाँ से हमारा ऑडियो इनपुट हमारा हो जाएगा, ठीक है। और ये बचा दोनों हमारा पोटेंशियोमीटर दोस्तों, तो उसको हम यहाँ पे कहीं पे एडजस्ट करके लगा देते हैं। यहाँ पे यहाँ पे मैं नॉब को लगा दूंगा। तो यहाँ पे ये हो चुका है हमारा दोनों, ठीक है। और इसके बाद दोस्तों सबसे लास्ट वाला जो काम हम बचा दोस्तों हमारा पावर सप्लाई का ये वायर, तो इसमें मैं मेन वायर को मैं कनेक्शन कर लेता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं, तो मैं यहाँ पे इसको जो है कनेक्शन कर लेता हूँ।
तो दोस्तों यहाँ पे मेन वायर का भी मैंने कनेक्शन जो है मेन वायर से कर दिया है इस प्रकार से। और लगभग दोस्तों हमारा ये हमारा फाइनली तैयार हो चुका है। तो चलिए एक बार हम इसमें सप्लाई देकर इसको चेक करते हैं कि ये हमारा किस प्रकार से काम करता है। तो दोस्तों मैंने इसमें सप्लाई दे दिया है और देख सकते हैं यहाँ पे ये हमारा ब्लूटूथ मोड पे है। तो चलिए हम एक बार इसमें सबवूफर और स्पीकर का कनेक्शन करके और इसमें सॉन्ग प्ले करके देखते हैं कि ये हमारा किस प्रकार से काम कर रहा है। तो चलिए दोस्तों मैं अब यहाँ पे स्पीकर का और सबवूफर का कनेक्शन कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मेरे पास एक पाँच इंच का सबवूफर है और दोस्तों आप ध्यान रखें कि इस बोर्ड में आप एट ओम का सबवूफर यूज करें, क्योंकि इसमें जो हमारा सबवूफर के लिए आईसी यूज किया गया है वो डुअल आईसी है और वो ब्रिज मोड पे है। तो आप इसमें जो है एट ओम का सबवूफर यूज लगाएं। और यहाँ पे हम स्पीकर का कनेक्शन करते हैं जो कि सैटेलाइट स्पीकर है। तो आप यहाँ पे फोर ओम का अगर आप लगाते हो तो अच्छा होगा, क्योंकि यहाँ पे सिंगल चैनल पे सिंगल आईसी है, यहाँ पे कोई ब्रिज मोड नहीं है। तो यहाँ पे दोस्तों जो है इस दोनों में स्पीकर का कनेक्शन मैंने कर दिया है और यहाँ पे सब वूफर का कनेक्शन हो चुका है, ठीक है। तो चलिए अब मैं इसमें एक बार और सप्लाई देता हूँ और इसको चेक करता हूँ कि ये हमारा किस प्रकार से काम करता है। तो दोस्तों मैंने इसमें सप्लाई दे दिया है और देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे थोड़ा हमिंग आपको सुनाई दे रहा होगा। तो बस आप इसको एक छोटा सा ट्रिक है, आप इसको ग्राउंड कर दीजिए, आपका हमिंग बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो ये अभी हमारा ब्लूटूथ मोड पे है,
FM mode.
ये हमारा एफएम है। तो चलिए इसमें हम सॉन्ग प्ले करते हैं। यहाँ पे हम यूएसबी को लगाते हैं। दोस्तों यहाँ पे हमारा सॉन्ग जो है प्ले हो चुका है। तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा कि यहाँ पे ये Universal Home Theater हमारा बहुत अच्छा से काम करता है। तो इस प्रकार से आप अपने घर पे एक Universal Home Theater बना सकते हो। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।